हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने यूट्यूब चैनल Everythinghomemade पे। और आज मैं आप लोगों के साथ अगेन शेयर करने वाले हूँ मीशो के साड़ी का रिव्यू, जो कि है नेट फैब्रिक में। और बहुत ही अच्छा लगा था मुझे, देन मैंने तब जाके इसे ऑर्डर किया था। तो चलिए लास्ट तक बने रहिएगा और मैं आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी दूंगी। तो चलिए अब बात कर लेते हैं कि साड़ी कैसी है। तो मैंने फैब्रिक तो आपको बता ही दिया है कि नेट फैब्रिक में ये साड़ी आती है। एंड इस पे जो वर्क किया गया है ना, वो गाइज थ्रेड वर्क किया गया है, मल्टी कलर का थ्रेड वर्क किया गया है यहाँ पे, और बहुत ही प्रॉपर फिनिशिंग के साथ इसको किया गया है। एंड बीच बीच में फ्लावर्स पे स्टोन्स भी लगाए हुए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। स्टोन्स नहीं है एक्चुअली, ये मोती हैं जो कि इसी में सिली हुई हैं, चिपकाई हुई नहीं है। और आप इसकी फिनिशिंग देख ही सकते हैं। एंड जो कॉम्बिनेशन यूज़ किया गया है ना मल्टी कलर का, कमाल का लगता है। ब्राउन, पिंक एंड ग्रीन, तीन कलर इसमें ज़्यादा यूज़ किया गया है। उसके बाद जो साइड में है ये गोल्डन कलर का लेस लगाया हुआ है। एंड गोल्डन कलर के लेस पे आप देख सकते हैं ये भी अगेन जो है ये थ्रेड वर्क किया गया है। एंड इसमें ना तांत वर्क से इस पे डिज़ाइन बनाया हुआ है, तार तांत जैसा इसका धागा है, बहुत ही मजबूत। एंड मैंने यहाँ पे फ्लैश इसलिए ऑन किया है ताकि आपको दिख सके, बट लाइट कुछ वर्क नहीं कर रहा है लेस की क्वालिटी दिखाने में। इस पे छोटे-छोटे स्टोन्स वाली बिंदियाँ लगाई हुई हैं जो कि चिपकाई हुई हैं यहाँ पे। बहुत ही कमाल का लगता है, बहुत ही ज़्यादा साइन करता है। एंड आप यहाँ पे देख सकते हैं बेज कलर का इसका कलर है, नेट का प्रॉपर बेज कलर है। एंड uh, यहाँ पे आपको यही वाला चौड़ा सा लेस मिल जाता है जो कि अंदर से कॉटन है एंड कॉटन पे ही वर्क किया गया है। सॉरी uh, कॉटन नहीं है, सॉरी सॉरी मेरे से गलती हो गई, कॉटन नहीं है वो एक्चुअली फॉल लगाई है मम्मी मेरी। ये मैंने मम्मी के लिए ऑर्डर किया था और उन्होंने अभी नेक्स्ट फंक्शन में इसे वेयर करना है उन्हें। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा था। देन मैंने उसके बाद इसे ऑर्डर किया था और बहुत ही सुंदर लगता है वेयर करने के बाद। मैंने तो जैसे इसे खोला एंड देखा, वाव वाला फीलिंग आया मुझे, बहुत ही सुंदर लगा था मुझे। एंड आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा कि फ्लावर का जो वर्क किया गया है या फिर इस पे जो मल्टी कलर थ्रेड वर्क किया गया है वो कितना सुंदर दिखाई दे रहा है। वो प्रॉपर वेलवेटी टाइप्स लुक दे रहा है। और बेज कलर के साथ ये मल्टी कलर वर्क, वो भी combination brown, pink and green, कमाल का लगता है, बहुत ही कमाल का। एंड लेस जो दिया गया है ना वो गाइस ट्रस्ट मी बहुत ही ज़्यादा सुंदर है, इतना ज़्यादा सुंदर कि मतलब अगर आप इसे पहनते हैं ना तो एकदम साइन करता है ये, बहुत ही प्रॉपरली एकदम साइन करता है। उसके बाद मैंने एक और चीज़ बता देनी है आप लोगों को कि ये जो साड़ी है ये ड्राई क्लीन नहीं करना है। अगर आप ड्राई क्लीन नहीं भी कराते हैं, क्योंकि वहाँ पे मेंशन किया हुआ था कि ड्राई क्लीन ही सिर्फ इसे कराना है, बट ये मेरे सामने आया है और मैंने इसे एक बार वॉश भी किया। You know कोरोना चल रहा है एंड कोविड नाइन्टीन की वजह से आप लोगों को कोई भी चीज़ अगर ऑनलाइन परचेज़ कर रहे हैं तो उसको धुल करके यूज़ करना चाहिए। मैंने धुला बहुत ही अच्छा था एंड स्टोन्स मेरे बिल्कुल भी नहीं निकले हैं, इतने प्रॉपरली चिपकाए गए हैं कि स्टोन्स। मैं आपको ये आंचल इसलिए ऐसे दिखा रही हूँ, पूरी की पूरी साड़ी ही सेम टू सेम ऐसी ही है। आ, ये साइड वाला लेस एंड इधर साइड वाला लेस दोनों मैंने मिला करके इसलिए दिखाया है ताकि आपको प्रॉपरली लुक पता चल सके। एक्चुअली गाइज़ मैं बैक कैमरे से इसलिए रिव्यू बनाती हूँ ताकि जो भी लोग परचेज़ करना चाहते हैं किसी भी प्रोडक्ट को, अगर उन्हें रिव्यू देखने की ज़रूरत पड़ती है तो रिव्यू में उन्हें रिव्यू ही दिखना चाहिए, प्रोडक्ट एकदम क्लियरली दिखनी चाहिए। इसलिए मैं आप लोगों को हमेशा बैक कैमरे से रिव्यू करके दिखाती हूँ। इससे क्या होता है, हेल्प मिल जाती है बहुत ज़्यादा। आप यहाँ पे देख सकते हैं पूरे फ्लावर्स पे जो है पिंक कलर का ये जो फ्लावर है बड़ा बड़ा वाला, उस पर पूरा वो मोती सिला हुआ है। आप देख सकते हैं कितना लुक सुंदर लग रहा है इसका। खुद से इमेजिन कर लीजिए कि आप इसे अगर वेयर करते हैं तो कितना कमाल का लगने वाला है ये आपके ऊपर। एंड प्रॉपरली गोल्डन कलर अगर आप ढूंढ रहे हैं तो ये बेस कलर आपके गोल्डन कलर के ख्वाहिश को पूरा कर सकता है, क्योंकि आप इसे पहनने के बाद कमाल की लगने वाली हैं। अगर कोई ब्राइड है जो कि अपने लिए अच्छी सी साड़ी की तलाश कर रही है, देन मैं बिल्कुल रिकमेंड करूँगी आपको। एंड पार्टी वियर साड़ी है, बहुत ही सुंदर साड़ी है। आप इसे पहनेंगे तो लोग तारीफ़ करेंगे, पूछेंगे कहाँ से लिया है। और आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ तक आंचल था एंड उसके बाद आपको हाफ वर्क मिल जाता है साड़ी पे। ऊपर में जो टकिंग वाला हिस्सा है वहाँ से लेकर के नीचे तक इतना आपको मिलने वाला है प्लेन एंड उसके बाद आपको वर्क मिलता है। एंड गाइज एक चीज़ मैं आपको और बता दूँ, अगर ये वर्क पूरे साड़ी पे किया रहता, मल्टी कलर वर्क जो है ये पूरे के पूरे साड़ी पे इक्वल तरीके से किया गया रहता ना, फिर ये साड़ी सुंदर नहीं लगती, क्योंकि फिर वो गैदरिंग हो जाती है। एंड आप यहाँ पे एक चीज़ और देख सकते हैं कितना प्रॉपरली एकदम बहुत ही थ्री डी टाइप से इस पर वर्क किया गया है। ये चीज़ मेरे दिल को छू गई थी जब मैंने इसे बॉक्स से आई मीन पैकेट से इसे अनबॉक्स किया था। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि थ्रेड वर्क कितना कमाल का किया गया है। इसका जो कोड है, प्रोडक्ट कोड जो है, वो मैं लिंक सॉरी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कोड मेंशन कर दूँगी। एंड गाइज़ अगर आपको मेरी इस वीडियो से थोड़ी सी भी हेल्प मिली है ना, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ना ऑन कर लीजिएगा। इससे क्या होगा, मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचेगा। और मैं अपने चैनल पे ना रिव्यू एंड बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव Videos अपलोड करती हूँ, तो उससे ना आपको बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिएगा। और इससे रिलेटेड या फिर किसी अन्य प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी रिव्यू या फिर कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछिएगा, मैं वहाँ पे रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। एक एक कमेंट का मैं रिप्लाई करती हूँ, तो आप कमेंट करके और मुझसे आंसर पा सकते हैं। यहाँ पे साड़ी की सारी चीज़ें मैंने बता दी है। प्लस पॉइंट इस साड़ी का यही है कि मल्टी कलर वर्क में है एंड ये गोल्डन कलर में है। गोल्डन कलर में जल्दी ऐसा कुछ मिलता नहीं है, इसलिए मुझे ये अच्छा लगा। एंड प्रॉपरली गोल्डन कलर भी अच्छा नहीं लगता है तो ये बेस कलर आपकी खूबसूरती में चार चाँद लगाने वाला है। और अगर आप ब्राइड हैं तो बिल्कुल इसे परचेज़ करें। अगर आपकी शादी होने वाली है फिर भी आप इसे परचेज़ करें। अगर आप कोई पार्टी अटेंड करने वाले हैं फिर भी आप इसे परचेज़ करें। तो ये हर तरीके से बहुत ही अच्छी रहने वाली है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।